Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज हम लोग chapter two When Frankenstein was Just a Kid ये पोएम को पढ़ने वाले। ये health and reproductive, reproductive health के ऊपर बेस्ड है ये पोएम। तो ये पोएम को हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये पोएम काफ़ी मज़ेदार है, इंजॉय करेंगे हम लोग। इसमें आपको एक लड़का दिखाई दे रहा है जो पूरा ग्रीन कलर का है, है ना। Have you ever wondered how eating green vegetables can benefit our health? क्या आपको पता है, क्या आपने कभी सोचा है कि ग्रीन वेजिटेबल खाने से हम लोगों को कितने सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं, कितनी सारी हमें अच्छाइयाँ मिलती हैं, हमारा हेल्थ कितना अच्छा होता है। तो हम लोग इस पोएम को पढ़ेंगे, है ना। Let us read a poem about Frankenstein and the green vegetables that he ate as a kid. और यहाँ पे जानेंगे हम लोग कि Frankenstein जो लड़का था वो जब किड था, जब छोटा था, जब बच्चा था, तो वो क्या-क्या खाता था, कितने ग्रीन वेजिटेबल्स खाता था, ठीक है। तो एक्चुअली ये पोएम को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि स्पीकर जो है, जो इस पोएम को बोल रहे हैं, स्पीकर जो है अपने मॉम डैड के साथ डाइनिंग टेबल पे बैठा है खाने के लिए, खाना खाने के लिए, खाना का शुरुआत होने वाला है। और अपने मॉम डैड को वो Frankenstein का कहानी सुना रहा है, ठीक है। Frankenstein का कहानी सुना करके वो अपने मॉम डैड को बताता है, एक मैसेज देना चाहता है कि ग्रीन वेजिटेबल्स इतना ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, मुझे ग्रीन वेजिटेबल्स नहीं खाने हैं, मेरे सामने से ग्रीन वेजिटेबल्स को हटा लो मॉम डैड, क्योंकि Frankenstein ने भी ग्रीन वेजिटेबल्स खाया था और उसके साथ कुछ बुरा हुआ था। तो वही चीज़ हम पढ़ने वाले हैं इस पोएम में। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस पोएम को। When Frankenstein was just a kid, he ate his greens. जब Frankenstein एक छोटा बच्चा था वो ग्रीन वेजिटेबल्स को खाता था। It's true he did. हाँ भाई हाँ, ये सच बात है, इसको मजाक मत लेना। जनरली बच्चों को ग्रीन वेजिटेबल्स नहीं पसंद होते हैं। आप भी छोटे बच्चे हैं, आप खुद को ही देख लो ना, आपको पसंद है क्या? चलो फिर भी मैं जानने के लिए आपको बोलता हूँ कि अगर आपको ग्रीन वेजिटेबल्स पसंद है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, मुझे भी पता लगेगा, है ना। लेकिन ये बात सच है, it's true he did. Frankenstein जो है वो सच में ग्रीन वेजिटेबल्स खाता था, सच में उसने किया ऐसा। He ate his spinach, salads, peas, asparagus and foods like these. उसने स्पिनच खाया, सैलेड खाया, पीज खाया, एस्पेरेगस खाया, ये सब ग्रीन वेजिटेबल्स के नाम है। ये देखो एस्पेरेगस ये है, ये जो पिक्चर दिया गया है, ये लंबा सा जो है ये एस्पेरेगस है। स्पिनच, सैलेड्स, पीज, ये सब खाया वो।
And food like this, और इसी तरह के और भी green vegetables. And with each leaf and lima bean his skin became a bit more green. और जितने ज़्यादा वो लीफ को खाता जा रहा था, जितने ज़्यादा वो पत्तेदार सब्जियों को खाता जा रहा था और लाइमा बीन को खाता जा रहा था, उसका स्किन और भी ज़्यादा ग्रीन होते जा रहा था। लाइमा बीन का मतलब होता है सीम। सीम हम लोगों के घर में हम लोग देखे होंगे, इसको जब निकालते हैं, इसको जब छिलका उतारते हैं तो छोटा-छोटा ऐसा बीन्स निकलता है इसके अंदर से, तो उसको लाइमा बीन सेम को बोलते हैं। तो जैसे जैसे वो पत्तेदार सब्जी को खा रहा है और बीन्स को, लाइमा बीन को खा रहा है, उसका स्किन जो है और भी ज़्यादा ग्रीन होते जा रहा है। अरे यार, ये तो चमत्कार हो गया। ग्रीन वेजिटेबल्स खाने से कोई ग्रीन होता है क्या? चलो देखते हैं और क्या-क्या होता है इसमें। On chives and chard he love to chew. उसको चाइव्स एंड चार्ड को चबाना बहुत ही पसंद था, बहुत ही उसको अच्छा लगता था। चाइव्स और चार्ड क्या होता है? चाइव्स मतलब होता है प्याज के जो पत्ते होते हैं, ऐसे पतला पतला जो पत्ता होता है जिसको हम लोग कट करके, अ, कुछ, अ, स्नैक्स वगैरह बनाते हैं तो उसमें डालते हैं या यूज़ करते हैं हम लोग, अ, फ्राइड राइस वगैरह में। प्याज के पत्ते, लहसुन के पत्ते, उनको चाइव्स बोलते हैं। ग्रीन होता है एकदम वो। और चार्ड किसको बोलता है? चार्ड बोला जाता है टर्निप हो गया या फिर, अम, कैरेट हो गया, इनके जो पत्ते होते हैं जब रूट इनका अच्छा से डेवलप नहीं होता तो उनका जो ग्रीन लीव्स होता है उसको बोलते हैं। तो ओवरऑल दोनों का मतलब जो है वो ग्रीन लीव्स ही है। तो ये जो ग्रीन लीव्स है चाइव्स एंड चार्ड, इसको वो चबाना इसको बहुत पसंद था Frankenstein को। And Brussels sprouts and peppers too, और उसको ब्रूजल्स स्प्राउट्स भी बहुत पसंद था। ब्रूजल्स स्प्राउट्स मतलब होता है वो बंदा गोभी के जैसा ही थोड़ा सा छोटा साइज में होता है, सिर्फ उसमें पत्ता होता है, ठीक है। पत्ता गोभी जिसको बोलते हैं, बंदा गोभी जिसको बोलते हैं, पत्ता गोभी जिसमें पत्ता पत्ता ऊपर से चढ़ा हुआ रहता है, ठीक है। Brussels sprouts and peppers too, और पेपर का मतलब तो आप जानते हैं काली मिर्च। Until he ate that fateful bean that turned his skin completely green. और वो जब वो फेटफुल बीन को खाया, फेटफुल का मतलब क्या होता है? जो फ्यूचर खराब कर दे एकदम, जो बहुत ही खतरनाक हो, फ्यूचर उसका खराब कर दिया, वो जो बीन खाया वो उसका फ्यूचर ही खराब कर दिया, एकदम स्थिति खराब हो गया, जो उसका स्किन को पूरा कंप्लीट ग्रीन कलर में टर्न कर दिया उस बीन को खाने के वजह से, फेटफुल बीन के वजह से उसका स्किन जो है पूरा ग्रीन हो चुका था। He turned all green and stayed that way and now he frightens folks away. और वो अब पूरे तरीके से ग्रीन हो चुका था और वैसे ही ग्रीन रह गया। Stayed that way, stayed that way मतलब वैसे ही ग्रीन रह गया।
और उसके ग्रीन होने के वजह से उसके आसपास के जो लोग हैं, उसके जो फ्रेंड्स हैं, उसके जो लोग हैं वहाँ पे, वो उससे डरने लगे। फ्राइटेंस फोक्स अवे, और वो लोगों को डराने लग गया। लोग उनसे डरने लगे, लोग उनसे डर के भागने लगे। फोक्स मतलब लोग, उससे भागने लगे डर के। फ्राइटेंस डरना। Poor Frankenstein, his tale is sad. बेचारा Frankenstein, उसका कहानी जो है वो काफ़ी सैड है। But things need not have been so bad, लेकिन चीज़ों को इतना भी बुरा नहीं होना चाहिए था। It's fair to say if only he had eaten much less celery, avoided cabbage, ate no kale, why then we would have a different tale. उसका किस्मत तो जैसा यहाँ पे बोला जा रहा है, बेचारा Frankenstein, उसका जो कहानी है वो काफ़ी सैड है, दुखदाई है। But things need not have been so bad, लेकिन चीज़ इतने, चीज़ें इतने भी बुरे नहीं होने चाहिए थे। ठीक है, इट्स फेयर टू से, चलो मानते हैं ये कुछ हद तक सही भी है, ये कहा जा सकता है कि अगर वो थोड़ा सा सैलरी कम खाया होता, सैलरी भी एक ग्रीन वेजिटेबल है, कैबेज को अवॉइड किया होता, कैबेज मैंने पत्ता गोभी जो मैंने बोला पहले, और केल, के एल ई, केल को भी थोड़ा अवॉइड किया होता, तो अभी हम लोगों को कुछ और कहानी सुनने को मिला होता। उसका जो स्किन ग्रीन हो गया, लोग उससे डर के भागने लगे, ये कहानी नहीं होता। अगर वो सैलरी, केल, कैबेज ये सब थोड़ा कम खाया होता तो, मतलब वो उसने एक्सेस खाया, उसने ज़्यादा खाया ये सब ग्रीन वेजिटेबल्स और ग्रीन पड़ गया। So mom and dad, I am here to say please take these vegetables away. तो मम्मी डैडी, मैं आपसे ये कहता हूँ, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ ये मेरे पास से जो वेजिटेबल्स है, ये वेजिटेबल्स को आप ले जाइए। और my fate could be just as grim, और मेरा किस्मत जो है, नहीं तो फेट मतलब किस्मत, नहीं तो मेरा भी किस्मत जो है बहुत बुरा हो जाएगा, दयनीय हो जाएगा, ग्रीम बुरा हो जाएगा। Yes I could end up green like him, और मैं भी अंत में पूरा ग्रीन हो जाऊंगा Frankenstein के जैसे, like him. So mom and dad before we dine, so mummy and daddy खाना खाने से पहले, डाइन करना मतलब D I N E, dine करना मतलब अपना भोजन करना, खाना खाना। तो हम लोग अपना खाना शुरुआत करने से पहले please give a thought to Frankenstein, please एक बार Frankenstein का बारे में सोच जरूर लेना मम्मी डैडी खाना खाने से पहले। और मेरे पास से ये जो ग्रीन वेजिटेबल्स है इसको हटा दो, मुझे तो बहुत डर लग रहा कि मैं भी कहीं ग्रीन ना हो जाऊं और मेरा भी किस्मत कहीं खराब ना हो जाए। केन नेस्बिट के द्वारा ये लिखा गया पोएम है, इसको हम लोग एक बार फिर से पढ़ते हैं, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। कुछ भी क्वेरी रहा है तो फिर आप कमेंट कीजिए। क्वेश्चन आंसर के लिए टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, ऊपर आई बटन पे भी लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ और आपको डिस्क्रिप्शन में आपको Question answer का वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ। पूरे पूरे बुक का जो चैप्टर्स है वो भी मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का भी लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए, सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। ठीक है, तो चैनल को बस आपको सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना है। तो चलिए हम लोग पोएम को एक बार अच्छे से पढ़ते हैं। When Frankenstein was just a kid, he ate his greens. It's true, he did. He ate his spinach, salads, peas, asparagus and no foods like these. And with each leaf and lima bean, his skin became a bit more green. On chives and chard he loved to chew, and Brussels sprouts and peppers too, until he ate that fateful bean that turned his skin completely green. He turned all green and stayed that way, and now he frightens folks away. Poor Frankenstein, his tale is sad, but things need not have been so bad. It's fair to say, if only he had eaten much less celery, avoided cabbage, ate no kale, why, then we would have a different tale. So, mom and dad, I'm here to say, please take these vegetables away, or my fate could be just as grim. Yes, I could end up green like him. So, mom and dad, before we dine, please give a thought to Frankenstein. तो ये पोएम यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा कमेंट भी ज़रूर कीजिए, कमेंट करने से मुझे भी अच्छा लगता है। कुछ भी कमेंट कीजिए, जैसा लग रहा है आपको वैसा कमेंट कीजिए, जो चाहिए आपको वो कमेंट कीजिए। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.